आज हम आपको एक ऐसे अनोखे ब्रिज के बारे में बताएंगे जो वाकई भगवान के हाथों पर बना है जी हाँ, आपको यह सुनकर काफी हैरानी हो रही होगी मगर यह बात सच है कि एक ऐसा ब्रिज है जिसे भगवान ने खुद अपने हाथों में ठाम रखा है यह bridge वेतनाम में है और इस bridge को golden bridge के नाम से जाना जाता है इस bridge की बनावट को देख कर सभी इसकी ओर आकर्शित हो रहे हैं वेतनाम में बने इस bridge की खासियत है कि यहां दो विशाल हाथों पर टिका हुआ है समुद्र तल से 1400 मीटर उंचाई पर बने इस पुल को बेहद अनोखे ढंग से बनाया गया है यह पुल दो हाथों पर टिका है और इन हाथों को hands of God कहा गया है इन्हें बेहद अलग तकनीक से बनाया गया है अगर इससे कहा जाए कि यह तकनीक और कारीगरी का बेखतरीन नमूना है तो यह गलत नहीं होगा विएतनाम एक बहुत खुबसूरत देश है और जब से यह ब्रिज बना है तब से इस देश की खुबसूरती में चारचान लग गए है इस ब्रिज को देखने दूर दूर से सहलानी आते हैं और ब्रिज पर चड़कर हरे भरे पहारों को देख कर खुब तस्वीरे खिंचवाते हैं वैसे तो दुनिया में कई ऐसे ब्रिज हैं जो बहुत उपसूरत है मगर इस ब्रिज की अनोखी बनावट लोंगों को अपनी और खुब आकरशित करती है दरसल यह ब्रिज 150 मीटर लंबा है और इस ब्रिज को बस दो हाथों में टिकाया गया है बात यह है कि यह हाथ बेहत बड़े हैं और इसलिए इन्हें भगवान के हाथ कहा गया है गोल्डन कलर के इस ब्रिज को मिटी के रंग के दो हाथों पर टिकाया गया है आपको जानकर और भी हैरानी होगी कि यह ब्रिज के वल एक साल में बन कर तयार हो गया इस ब्रिज का उदगाटन जून 2018 में हुआ है इतने कम वक्त में इतना खूबसूरत ब्रिज तयार करने वाला देश स्वेयतनाम दुनिया का पहला ऐसा देश है जिसने ब्रिज का इतने कम समय में निर्मान किया है इस ब्रिज को खुबसूरत लोकेशन पर तो बनाया ही गया है साथ ही इस ब्रिज की खुबसूरती को बढ़ाने के लिए लोबेलिया के फूल भी लगाए गए है यह ब्रिज चारोत तरफ से पहाणों से घिरा हुआ है इस ब्रिज को टी एलेंड स्कैप आर के टेक चरने बनाया है